और ऑस्ट्रेलिया का बीच जो मुकाबला खेला जाएगा उनके बारे में। साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया का बीच मुकाबला खेला जाएगा तो कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, यहाँ पर एवरेज स्कोर कितना बन सकता है, लो स्कोर कितना बन सकता है, हाई स्कोर कितना बन सकता है, दोनों टीम के तुलना में कौन सा टीम जो स्ट्रोंग है, कौन सा टीम जो है कमज़ोर है, सारा बात इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। और यहाँ पर मैं बताऊंगा पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच। यहाँ पर स्पिनर को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, पेचर को ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा, क्या बैटिंग करने वाला जीतेगा या बॉलिंग करने वाला जीतेगा। और ड्रीम कार्ड का रिक्सी प्लेयर के रूम में किसे ट्राई करिएगा और आपको टीम में कौन सा ड्रीम कार्ड का रिक्सी प्लेयर होगा, किसी कंडीशन में कौन सा प्लेयर को लेना है और किस कंडीशन में कौन सा प्लेयर को ड्रॉप करना है, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। वीडियो बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। यहाँ पर बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन में। विकेट कीपर सेक्शन में देखिए यहाँ पर अभी दो है लाइनअप में, लाइनअप में नाम दो को शामिल है, इन दोनों में से कोई भी खेल सकता है। यहाँ पर क्वाइन डिक अच्छे खासे प्रदर्शन है और जॉश इंग्लिस, इस दोनों को आप ट्राई कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि जॉश इंग्लिस जो है अच्छे खासे बैट्समैन है, सिलेक्शन परसेंट कम है और पार्ट टाइम आपको बॉलिंग भी कर कर देगा और पार्ट टाइम बॉलिंग करने के साथ साथ आपको अच्छे स्कोर भी कर कर देगा। और क्वाइन डिक ओपनर है इसलिए हम इसे लिखे हैं। और रिसेंट के मैच बहुत अच्छे खेल के आया है, रिकॉर्ड भी अच्छे हैं। अगर साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करेगा तो क्वाइन डिक को आप ड्रॉप कर सकते हैं। नहीं यार, क्वाइन डिक को ड्रॉप मत करना। क्वाइन डिक एक ओपनर है और इस अच्छे बैट्समैन है और इसे ड्रॉप करने का रिस्क मत लेना। यहाँ पर आपको दो विकेट कीपर सेक्शन से ले लेना है। अभी तो जॉश इंग्लिस का लाइनअप में नाम शामिल नहीं है और विकेट कीपर सेक्शन से एक कैरी जो पाँच नंबर में बैटिंग करेगा, इन दोनों में से आप किसी एक के साथ जा सकते हैं या दोनों के साथ जा सकते हैं। और बैट्समैन की दृष्टि से अच्छे खासे बैट्समैन है। अगर आप इन दोनों में से एक के साथ जाएंगे तो अच्छे खासे प्रॉफिट करने का चांस हो सकता है। यहाँ पर बैटिंग पिच है, यहाँ पर बैलेंस पिच है, कभी बैट्समैन को फेवर में चला जाता है, कभी बॉलर को फेवर में चला जाता है। मैं दोनों का दोनों विकेट कीपर सेक्शन से रख लिए हैं। और बैट्समैन सेक्शन में आइए, बैट्समैन सेक्शन में मैं टॉम ओबामा को अपनी टीम में ज़रूर शामिल करूंगा।
तीन नंबर में बैटिंग करेगा, लेकिन अच्छे खासे बैट्समैन है, ओडीआई के लिए अच्छे खासे हैं, लेकिन रिसेंट के फॉर्म फ्लॉप्स होने के कारण इसे लोग इग्नोर करके जा रहा है। मुझे इग्नोर नहीं करना है। अब इसे डेवी वार्नर को ट्राई कर सकते हैं, डेवी वार्नर या, या सुमित, इन दोनों में से किसी एक को ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर मिक्सल मास को मैं ट्राई करूंगा, यहाँ पर रविंदर को ट्राई करूंगा। देखिए इस तरह से मैंने चार को ट्राई किया हूँ और मिलर जो है थोड़ा नीचे उतरेगा, जब मौका मिले तो अच्छा खासा प्रदर्शन करेगा, अगर नहीं मौका मिलेगा तो इन्हें फ्लॉप्स होने का संभावना लगा सकते हैं। लेकिन रिसेंट के फॉर्म काफ़ी अच्छे हैं और लोवेशन का रिसेंट के फॉर्म ठीक ठाक है। इन दोनों डर्म कार्ड प्लेयर के रूम में होगा, तो अब किस कंडीशन में इसे ड्रॉप कर सकते हैं, किस कंडीशन में इसे अपने टीम में शामिल कर सकते हैं। यहाँ का पिच रिपोर्ट न्यूट्रल है, कभी भी अच्छे स्कोर बन सकता है, कभी लो स्कोर बन सकता है। इस कंडीशन में आप चाहे तो छः का छः बैट्समैन को ले सकते हैं, अन्यथा आप रिक्सी टीम बनाना चाहते हैं। इन छः में से तीन तो मेरा डर्म कार्ड प्लेयर के रूप में शामिल हो गया बैट्समैन में, और विकेट कीपर में एक चार पूरे मेरा डर्म कार्ड प्लेयर और रिक्सी प्लेयर के रूप में शामिल हो गया है। अब यहाँ पर आ जाता है ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में एडम मार्कर लूँगा और इन तीनों ऑलराउंडर में से मुझे एक और कोलमन ग्रीन को लेना है। दो ऑलराउंडर को मैं शामिल किया हूँ। दो ऑलराउंडर को शामिल करने के बाद देखिए, और मेरे डर्म कार्ड प्लेयर के रूप में एन लंगोटी को मैं ट्राई किया हूँ। हालांकि बैलेंस पिच है, कभी बैटिंग को कभी बॉलर को, दोनों को सपोर्ट मिल सकता है। यहाँ पर मैं एक जो है बॉलर लिया हूँ, दो ऑलराउंडर लिया हूँ और छः बैट्समैन लिया हूँ और दो विकेट कीपर लिया हूँ। और इन्हें लेने के बाद देखिए नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद अब मैं ये कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी देना है, क्योंकि आप भी जानते हैं आपको टीम में अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन चल गया तो आप अच्छे खासे प्रॉफिट कर सकते हैं। अगर आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन फ्लॉप्स हो गया तो आप अच्छे खासे प्रॉफिट नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कैप्टन के रूप में इंपॉर्टेंट कैप्टन जो रहेगा वो रहेगा एम एस राज, जिनका सिलेक्शन परसेंट कम है, दस परसेंट लोग कैप्टन और वाइस कैप्टन दिया है। और इसे कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर लीजिएगा। और यहाँ पर देखिए कैप्टनसी और वाइस कैप्टन के लिए कोलमन ग्रीन भी ठीक ठाक रहेगा, क्योंकि रिक्सी कैप्टन होगा। अगर आप इतना रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, आप इतना रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, कैप्टन ए मिश्रा को दीजिएगा, या कैप्टन के रूप में सेफ कैप्टन देना चाहते हैं तो एडम मार्कल को ट्राई कर सकते हैं। और वॉइस कैप्टन अगर देना चाहते हैं तो वॉइस कैप्टन के रूप में डेवी वार्नर ठीक ठाक रहेगा, लेकिन मैं कैप्टन के रूप में दूंगा एम मिश्रा को। हालांकि इस टीम का अगेंस्ट अगले मैच में फ्लॉप हुआ है, जिनका कारण इसे लोग एम मिश्रा को बहुत ड्रॉप करके जाएगा और मैं इसे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी ट्राई करूंगा। अगर आप रिक्सी कैप्टन जाना चाहते हैं, आप टी टॉमा को दे सकते हैं, क्योंकि टी टॉमा भी अच्छे खासे बैट्समैन है, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद इनसे भी लगा सकते हैं। अगर इसे नहीं देना चाहते हैं, लेभूषण को ट्राई कर सकते हैं। लेभूषण को भी नहीं ट्राई करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्वांटिक को वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। देखिए कैप्टन है एम मिश्रा और वाइस कैप्टन के रूप में क्वांटिक को दिया हूँ। सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहता है। देखिए मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। मैंने आज अपने टीम में छः सेव लिया हूँ, पाँच रिक्सी लिया हूँ और मैं डर्म कार्ड प्लेयर के रूप में लिया हूँ और मेरा ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम हुआ है। अगर आप सेव जाना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से नहीं, आप अपने हिसाब से भी टीम क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन मैं तो हमेशा रिस्क लेता हूं। या तो मेरा एंट्री फीस आएगा या एंट्री फीस जो लगाए हैं वो भी जाएगा, या तो मुझे अच्छे खासे प्रॉफिट हो सकता है। मैं कैप्टन एम मिश्रा को वाइस कैप्टन क्वांटिक को दिया हूं और सेव टीम करता हूं। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू इस तरह से रहेगा। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।